आज हम कबूतर के बारे में जानेंगे और इसे सुनने के बाद आप उत्साहित हो जाएँगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पिजन को हिंदी में कबूतर कहा जाता है। ये सामान्यतः लोगों के पास पाए जाने वाला पक्षी है। पिजन को एक शांत और सोचते समझते पक्षी माना जाता है। इसकी संवेदनशीलता और बुद्धिमानता इसे बहुत ही विशेष बनाती है। पिजन एक मध्यम आकार का पक्षी होता है, जिसकी लंबाई लगभग 30 सेमी तक होती है। इसकी वजन में भी करीब 300 ग्राम तक हो सकता है। पिजन के पंख बड़े और मजबूत होते हैं। यह उन्हें ऊंचाई और दूरी तय करने में मदद करते हैं। पिजन बहुत ही अच्छे उड़ान भरते हैं और ऊंचाई तक उड़ सकते हैं। कई प्रजातियाँ लंबे समय तक हवा में रह सकती हैं और दूसरी जगह वापस लौट सकती हैं। पिजन का आवास आमतौर पर उच्च इमारतों, चिड़ियाघरों और पुराने इमारतों में देखा जा सकता है। वे अक्सर ऊँची जगहों पर अपने घोंसले बनाते हैं। पिजन एक सामान्यतः बासने वाला पक्षी है और आप अधिक तथ्यों का आनंद लेने के लिए यहाँ पिजन कबूतर के बारे में और तथ्य हैं। पिजन के शरीर का रंग विभिन्न प्रकार के होता है, जैसे सफ़ेद, हरा, नीला, काला और ग्रे। इसके बाजू में किसी प्रकार के दाग या चिन्ह होते हैं, जो इसे पहचानने में मदद करते हैं। पिजन एक अद्वितीय पक्षी है जो अपने घर को ढूँढने के लिए होमिंग इंस्टिंक्ट का उपयोग करता है। यह उनकी शक्ति होती है जिससे वे बहुत दूर की जगह से भी लौट सकते हैं। पिजन एक अन्य पक्षी के साथ अपने संबंधों को बनाए रखने की क्षमता रखते हैं। वे एक साथ मिलकर चर्चा करते हैं, खाने के लिए साझा करते हैं और साथ में उड़ते हैं। पिजन के पंख आकारशोभित होते हैं और उन्हें कई प्रकार के प्रदर्शन करने में सक्षम बनाते हैं। वे अपने पंखों की मदद से विभिन्न नाच, उड़ान और मुद्राएँ करते हैं। पिजन अपनी संगठनशीलता के लिए भी मशहूर हैं। जब वे समूह में उड़ते हैं तो उनकी पंखों के समय के साथ संगठित होने की क्षमता उन्हें एक समूह के रूप में उड़ान भरने में मदद करती है। पिजन एक पारंपरिक रूप से पशुपालित पक्षी है और उनका संरक्षण विभिन्न कला, साहित्य और धार्मिक विश्वासों में अहम भूमिका निभाता है। पिजन एक शुद्धहृदय पक्षी है और अपने संगठनशील स्वभाव के कारण लोगों के बीच बहुत प्रिय होते हैं। इसके कारण उन्हें शहरों और गाँवों में बहुत आमतौर पर देखा जाता है। पिजन की शारीरिक संरचना उन्हें ऊंचाई और दूरी तय करने के लिए अद्वितीय करती है। इसके लिए उनके पंख विशेष अंतरिक्ष बनाने में मदद करते हैं जो उन्हें वायुमंडल में स्थिरता प्रदान करता है। पिजन के पंखों के बीच की संयोगित मोशन के कारण उन्हें एक ऐसी ऊंचाई तक उड़ान भरने की क्षमता होती है जिसे कई लोग पसंद करते हैं। इसके कारण पिजन वाणिज्यिक और खुदरा उड़ानों में इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि कबूतर रेस, मैसेंजर पक्षी के रूप में और अभिनय के क्षेत्र में इस्तेमाल होते हैं। पिजन का खाना मुख्य रूप से बीजों, अनाज और फलों पर आधारित होता है। यह अपनी आकृति के कारण धान्य, मक्का और गेहूँ जैसे फसलों के खेतों में भी बहुत सामान्य रूप से देखा जाता है।
पिजन का जोड़ा अपने जीवन भर साथ रहता है। वे अपने साथी के साथ एक दिवसीय और जीवन भर के लिए संघर्षी बंधन बनाते हैं। पिजन का विविधता के साथ व्यक्तित्व भी होता है। वे अलग अलग शब्द, आवाज और नृत्य का उपयोग करके एक दूसरे के साथ संवाद करते हैं। पिजन एक पुरानी प्रजाति है और मान्यताओं, रीति रिवाज और कथाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसे धार्मिक समारोहों, उत्सवों और शुभारंभों का प्रतीक माना जाता है। ये थे कुछ पिजन कबूतर के बारे में हिंदी में रोचक तथ्य। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।